नमस्कार दोस्तों, teachersin में आपका स्वागत है। आज हम डिस्कस करेंगे NIT Jalandhar. यहाँ PhD admission का notification ऑलरेडी आ चुका है 2021-2022 के लिए। तो चलिए चलते हैं उसका ऑफिशियल वेबसाइट में और वहाँ जाकर हम इसको डिटेल्स में डिस्कस करते हैं। शुरू करने से पहले मैं आपको बता दूं कि जिन्होंने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, सब्सक्राइब कर लीजिए। फ्यूचर में जो भी notification आएगा हम आपको बता देंगे। तो ये आप देख सकते हो, ये है NIT Jalandhar का ऑफिशियल वेबसाइट और इसको हम doctor B R Ambedkar national institute of technology भी हम बोलते हैं। मैं इसको थोड़ा सा जूम कर लेता हूँ। तो राइट साइड में आप यहाँ देख सकते हो बहुत सारे न्यूज़ स्क्रॉलिंग हो रहा है, ऊपर नीचे हो रहा है। तो यहाँ भी आपको notification मिल जाएगा, नहीं तो आप थोड़ा सा नीचे आओगे आपको यहाँ मिलेगा एडमिशन 2021-2022। तो हम इसी के ऊपर क्लिक करते हैं। यहाँ देखिए ये एडमिशन पेज है, यहाँ आपको मिल जाएगा, देखिए PhD मेंशन किया गया है, एडमिशन इन PhD. तो हम इसी के ऊपर क्लिक कर लेते हैं। यह है PhD admission का notification, ठीक है। Advertisement for admission to PhD part time programme. ये जो PhD आप अभी इसका जो notification निकला है ये सारे के सारे पार्ट टाइम के लिए निकला है। तो हम इसी के ऊपर क्लिक कर लेते हैं। तो यह है इसका notification. मैं इसको फिर से थोड़ा जूम कर लेता हूँ। तो यहाँ देखिए, यहाँ मेंशन किया गया है doctor B R Ambedkar national institute of technology Jalandhar, admission to PhD part time programme in engineering, science, humanities, management for all semester of the academic year 2021-2022। और यहाँ एडमिशन करने के लिए जिन्होंने नेट गेट नहीं दिया है वो भी एलिजिबल है अप्लाई करने के लिए। तो चलिए हम एक एक करके देख लेते हैं। यहाँ देखिए कौन कौन सा सब्जेक्ट में आप यहाँ एडमिशन ले सकते हो। Applications are invited for admission to PhD part time program in engineering, science, humanities and management. ये सारे के सारे डिपार्टमेंट में आप चाहो तो यहाँ एडमिशन ले सकते हो। और एडमिशन लेने के लिए इसका जो एप्लीकेशन फ़ी है ये कितना है, ये है आपका एक हज़ार रुपया। और जिन्होंने भी रिजर्व कैटेगरी से बिलोंग करते हैं जैसे कि S C, S T, P W D candidate, उनके लिए पाँच सौ रुपया यहाँ रखा गया है। और सारे के सारे जो एडमिशन प्रोसेस है ये सारे के सारे ऑनलाइन ही होगा। और इसका लास्ट डेट क्या है आप यहाँ देख सकते हो, यहाँ मेंशन किया गया है आठ आठ दो हज़ार इक्कीस, ठीक है। ये है इसका लास्ट डेट, आप इसको थोड़ा सा याद रखिए। तो नेक्स्ट हम देखेंगे यहाँ कौन कौन सा सब्जेक्ट है, डिपार्टमेंट के हिसाब से कौन कौन सा सब्जेक्ट है जहाँ आप PhD कर सकते हो। यहाँ देखिए मेंशन किया गया है department, email address of HOD, then PhD part time, broad area of research. आप चाहो तो यहाँ देखिए डिपार्टमेंट के साथ साथ जो डिपार्टमेंट का ईमेल आईडी भी दिया गया है। यदि आपका कुछ भी क्वेरी है तो आप डायरेक्ट ईमेल करके भी उनको पूछ सकते हो। फर्स्ट जो डिपार्टमेंट है यह है आपका बायोटेक्नोलॉजी। तो बायोटेक्नोलॉजी में राइट साइड में आप देख सकते हो कितने सारे सब्जेक्ट मेंशन किया गया है। आप देख लेना कि आपका क्या इंटरेस्ट है इस पर्टिकुलर बायोटेक्नोलॉजी में। यदि इसके अंडर आ रहा है तो आप चाहो तो इसको भी आप कर सकते हो, ठीक है। ठीक इसी प्रकार केमिकल इंजीनियरिंग आप देख सकते हो।
Then civil engineering, computer science engineering, electrical engineering, electronics and communication engineering, information technology, instrumentation and control engineering, industrial and production engineering, mechanical engineering, textile engineering, humanities and management. Humanities and management में आप यहाँ देख सकते हो मैनेजमेंट के जितने भी सारे सब्जेक्ट है सारे के सारे सब्जेक्ट लेकर आप यहाँ कर सकते हो, जैसे कि general management, marketing management, human resource management, entrepreneurship management, service quality, financial, सारे के सारे सब्जेक्ट लेकर आप यहाँ कर सकते हो। इसके अलावा जो ह्यूमैनिटीज एरिया है इसमें आप देख सकते हो लिंग्विस्टिक एरिया है, जैसे कि English linguistic, then regional literature in English, then multi multi linguistic, ये सारे के सारे आप देखिए film studies, then literacy theory of criticism, ये सारे के सारे बहुत सारे सब्जेक्ट है जो ह्यूमैनिटीज़ में मेंशन किया गया। आप चाहो तो यहाँ देख सकते हो। ये ज़्यादातर हमारा जो आर्ट्स का सब्जेक्ट होता है वही सब्जेक्ट है। इसके अलावा आप देख सकते हो physics, then chemistry, then centre for energy and environment, ये सारे के सारे सब्जेक्ट में आप चाहो तो यहाँ पार्ट टाइम PhD कर सकते हो। देन मिनिमम इसके लिए क्वालिफिकेशन क्या चाहिए, यहाँ मेंशन किया गया है इंजीनियरिंग डिपार्टमेंट के लिए कम से कम आपका मास्टर्स डिग्री होना चाहिए और उसमें कम से कम सिक्सटी परसेंट मार्क्स होना जरूरी है। और जो भी स्टूडेंट, यहाँ मेंशन नहीं किया गया है कि ये जो नेट जेट नेट गेट कंपलसरी है, ये कंपलसरी नहीं है। जो भी स्टूडेंट बीटेक के बाद करना चाहता है या बी के बाद करना चाहता है, आप यहाँ दे सकते हो बीटेक, बी और बीएस के बाद करना चाहते हैं, उनके लिए गेट क्वालिफाई होना जरूरी है, ठीक है। और उसका जो परसेंटेज मार्क है ये सेवेंटी फाइव परसेंट मार्क होना जरूरी है। इसके अलावा बाकी जो मास्टर्स डिग्री के लिए ये कंपलसरी नहीं है। Then engineering department of specific qualification, आप जैसे कि मैंने आपको बताया नेट गेट होना जरूरी है किसके लिए ना, जो भी बी बीटेक के जो के बाद करना चाहते हैं। और जिन्होंने भी नेट गेट क्वालिफाई किया है, ऐसा नहीं है कि वो अप्लाई नहीं कर सकते, आप यदि अप्लाई करोगे तो आप यहाँ एडमिशन ले सकते हो, ठीक है। बाकी डिपार्टमेंट के हिसाब से आप ऐसे ही देख लेना, नेट गेट कंपलसरी नहीं है, ठीक। इसी प्रकार साइंस डिपार्टमेंट के लिए कम से कम आपका मास्टर्स डिग्री में सिक्सटी परसेंट होना चाहिए। और जो ह्यूमैनिटीज एंड मैनेजमेंट है इसके लिए कम से कम आपका जो इंग्लिश लिटरेचर में आपका सिक्सटी परसेंट होना जरूरी है या फिफ्टी फाइव परसेंट मार्क, ठीक है। एंड लिंग्विस्टिक में कम से कम आपका मास्टर्स डिग्री के साथ फिफ्टी फाइव परसेंट मार्क या six point C G P A होना चाहिए। और मैनेजमेंट के लिए कम से कम आपका सिक्सटी परसेंट मार्क या six point five C G P A होना जरूरी है। देन आप यहाँ देख सकते हो जो नोट वन में यहाँ मेंशन किया गया है, only primary mode of evaluation is CGPA और परसेंटेज। आपका जो प्राइमरी मोड होगा जो आपको जो इवैल्यूएट करने के लिए, ये आपका जो परसेंटेज आप जो सिक्योर करोगे आपका मास्टर्स में या ग्रेजुएशन में, वही आपका फर्स्ट क्राइटेरिया है। दूसरा क्राइटेरिया हो सकता है कि आपने यदि क्लियर किया है नेट गेट, वो दूसरा है, मगर फर्स्ट जो है क्योंकि ये पार्ट टाइम PhD है, ठीक है, तो इसलिए मार्क्स है इसका मैंने फर्स्ट प्रायोरिटी। देन बाकी जैसे रिजर्वेशन मिलता है जो एस सी एस टी के लिए फाइव परसेंट का, ये यहाँ मिल जाएगा। और candidate with GATE, NET, J R F, S L I, U G C as a part time candidate need not clear institute written examination. यदि कोई किया है तो उनको जो इंस्टीट्यूट का जो रिटन एग्जाम होता है उसको देने की ज़रूरत नहीं है, मगर बाकी सारे के सारे स्टूडेंट के लिए यूनिवर्सिटी का जो रिटन टेस्ट होता है वो देना बहुत ज़रूरी है, ठीक है। Then all other candidate without NET GATE shall be required to clear the institute written examination. बाकी सबके लिए इंस्टीट्यूट का जो रिटन एग्जामिनेशन होता है ये क्लियर करना बहुत ज़रूरी है। और यहाँ एडमिशन का बेस क्या है, एडमिशन का जो बेस है आप यहाँ देख सकते हो, यहाँ मेंशन किया गया है the admission shall be solely based upon the performance of the individual during the presentation and interaction. आपका जो इंटरव्यू होगा, क्योंकि इन्होंने पहले ही बोला है कि इसका जो सिलेक्शन का जो क्राइटेरिया, फर्स्ट क्राइटेरिया है मार्क्स, नेट गेट नहीं है क्योंकि ये पार्ट टाइम PhD. और ये जो सेकंड क्राइटेरिया ये है आपका presentation and interaction and the availability of the supervisor in the proposed area of the research, ठीक है। बाकी आप सीट्स आप यहाँ देख सकते हो, सीट्स के सीट्स इन्होंने यहाँ मेंशन नहीं किया है। देन एडमिशन प्रोसीजर जैसे कि मैंने आपको बताया, ये सारे के सारे वही सेम प्रोसीजर है, यहाँ थोड़ा बहुत कुछ मेंशन किया गया है। और जिन्होंने नेट गेट क्लियर किया है तो उनके लिए जो रिटन टेस्ट है ये देने की ज़रूरत नहीं है। देन अदर इश्यू के बारे में कुछ मेंशन किया गया, आप चाहो तो यहाँ देख सकते हो। देन इंपॉर्टेंट डेट्स आप यहाँ देख सकते हो। Last date for submission of applications आठ आठ दो हज़ार इक्कीस पाँच बजे तक। Display of list of eligible candidate by the concern HOD in the institute website, ये कब तक आ जाएगा? ये आपको बारह आठ तक आ जाएगा, ठीक है। यहाँ मेंशन किया बारह आठ तक आपका लिस्ट आ जाएगा। देन आपका जो रिटन टेस्ट है कब होगा? सिक्सटीन एट को, ठीक है। और दो एलिजिबल जो कैंडिडेट है प्रेजेंटेशन और इंटरेक्शन के लिए, ये आपका सिक्सटीन एट से ही शुरू हो जाएगा, ठीक है। Then presentation interaction by the candidate who have qualified in the test सत्रह को आ जाएगा। Then display of the list selected candidate अठारह को। Then deposition of the fee and registration आपका अठारह से लेकर बीस तारीख तक होगा, उसके बाद आपका क्लास शुरू हो जाएगा। तो ये सारे के सारे डिटेल्स है। बाकी इसको अप्लाई कैसे करना है तो चलिए हम थोड़ा सा बैक चलते हैं। तो ये पेज मैंने आपको दिखाया था, यहाँ से हमने जो सारे के सारे जो डिटेल्स है, मैं फिर से PhD में जाता हूँ। हाँ, तो इसको हमने डाउनलोड करके हमने अभी भी देखे थे जो एडवर्टाइजमेंट था। अप्लाई करने के लिए देखिए यहाँ एक लिंक दिया गया है और ये बीस जुलाई को ही अपडेट हुआ है। The link for the online application form will be available soon. तो अभी तक इन्होंने अपडेट नहीं किया है, तो अपडेट कर देगा यहाँ, मुझे लग रहा है आज या कल दो तीन दिन के अंदर ही ये कर देगा। सो यहाँ आपको ये लिंक मिल जाएगा, ऑनलाइन अप्लाई करने के लिए, ठीक है। तो जब ये लिंक मिल जाएगा तो आप यहाँ कोशिश करना ऑनलाइन अप्लाई करने के लिए। तो ये था इसका डिटेल्स। बाकी इसका जो लिंक है मैं दे दूंगा डिस्क्रिप्शन में, वहाँ जाकर आप इसको डाउनलोड करके भी डिटेल्स में देख सकते हो। और जो भी आप इंटरेस्टेड हो बेसिकली पार्ट टाइम PhD के लिए, जो भी वर्किंग प्रोफेशनल हो, किसी भी ऑर्गेनाइजेशन में या किसी भी इंस्टीट्यूट में, यूनिवर्सिटी में आप काम कर रहे हो और आपको एक PhD डिग्री चाहिए, तो आप ये एक, एक बहुत अच्छा अपॉर्चुनिटी है, आप चाहो तो यहाँ कर सकते हो। तो ये था डिटेल्स। और जिन्होंने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है सब्सक्राइब कर लीजिए, फ्यूचर में जो भी नोटिफिकेशन आएगा आपको सबसे पहले मिल जाएगा। So thank you, all the best.